नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। देखिए, बहुत ही बड़ी अपडेट है वो एमसीसी की तरफ से निकल के आई है। जैसा कि आप सभी को पता है कि आपकी Counselling है फर्स्ट राउंड की, वो फिर से स्टार्ट हो चुकी है। हालांकि इसको लेके मतलब पहले एक नोटिस आ गया था, लेकिन अभी एक और नया नोटिस है वो एमसीसी की तरफ से जारी किया गया है। तो मैं दिखा देता हूँ आपको, देखिए कि क्या नोटिस है वो इन्होंने जारी किया है। तो देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जैसे ही आओगे तो आपको एक नोटिस है वो इनकी तरफ से दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, नोटिस फॉर जिपमेर, ये देखिए हम्म, ऊपरी ऊपर देखने को मिलेगा आपको, ये रहा। मामला क्या है, ये मामला ये है जो आपने देखा होगा कि जो सुप्रीम कोर्ट में, सॉरी मद्रास हाई कोर्ट में जो मसला गया था 27 को ही, जिसके कारण ये जो आपका फिर से Counselling है वो स्टार्ट हुई है। देखिए, kind attention, it is for the information to candidate participating in UG Counselling 2021 that in compliance of the order issues for the matter. मतलब सीधी सी बात यह है, कहने का इनका मतलब यही है कि जो हाई कोर्ट है मद्रास का, उन्होंने यहाँ पे जो एक लिस्ट जारी की है, ठीक है, जो ये domicile candidate is provided by DMS office Puducherry. Candidate who are eligible for participating in Counselling as per norms of NTA and MC can register for JIPMER domicile seat. Such candidate can exercise choice for, uh, for all India quota and JIPMER domicile seats according to the schedule if they meet the eligibility criteria. This issue will be approved. ये देख लीजिए फिर आगे इन्होंने एक लिस्ट है वो ये जारी की है भाई, ये है वो list of Puducherry candidates whose name are missing in the Puducherry domicile list. इनका नाम मिस हो गया था, जिसके कारण इन्होंने ये याचिका लगाई थी और फिर इनका ये मतलब वापस से इनका दे दिया गया है, ठीक है। तो ये इसी के कारण ये थोड़ा सा डिले यहाँ पे हुआ है, ठीक है। आपकी फिर से Counselling है वो स्टार्ट हो चुकी है, तो आप इसमें जो अपने हिसाब से देख लेना। अभी पहले जो लिस्ट आई थी उसमें किस हिसाब से कॉलेज हैं वो मिले हैं, ठीक है, तो वो आप जो अपनी चॉइस फिलिंग है उसमें कर सकते हो, कौन सा आप प्रेफरेंस किसको मतलब पहले बाद में देते हो, तो वो देख लेना आप। आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी अपडेट मैं Unacademy की तरफ से आपको देना चाहूँगा, जो अनलॉक बीस, अनलॉक बीस percent off on all Unacademy subscription. अगर आप आज और कल कोई भी subscription लेते हो आपको 20% ऑफ मिलेगा। शर्त यह है कि आपको exam15 कोड यूज़ करना होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद आपके जो प्राइस हैं वो बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। 1 फरवरी से आपके प्राइस हैं वो बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे, तो अभी आपके पास 2 दिन का टाइम है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाइए और ले लीजिए। उम्मीद फिर से क्रैश कोर्स फॉर NEET 2022।
ये आपका जो बेंच है वो 31 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। इसमें ये आप देख सकते हो, ये टीचर हैं, ये पढ़ाने वाले हैं, biology chemistry, biology chemistry physics वगैरह सब कुछ इसमें दिखा रखा है। अंतिम युद्ध बैच है, ये 2022 वालों के लिए ही है। इसमें ये जो टीचर्स हैं 2 फरवरी से ये मतलब स्टार्ट हो रहा है 2022 से, 2 फरवरी 2022 से, ठीक है। तो ये भी आप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए और मतलब प्राइस बढ़ने से पहले पहले आप ले लीजिए। तो आपका वो अपना जो स्टार्ट हो चुका है रजिस्ट्रेशन वो कर लीजिए और उसके बाद आपका जो रिजल्ट है और जो सीट अलॉटमेंट वाला सिस्टम है वो आगे आपका सेम ही रहने वाला है, ज़्यादा डिले उसमें नहीं होगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिले आपके हो चुका है। तो अपना रजिस्टर है वो कर लीजिए और अपना सही तरीके से चॉइस फिलिंग है वो कर लेना।